छोटा भीम एंकर्स दम्यान का टीजर देख के समझ आता है कि ये हार्ड कोर बच्चों के लिए बनाया गया है में 2024 में रिलीज होने वाली छोटा भीम लाइव एक्षिन हम इसे लाइव एक्षिन ही बोलेंगे क्योंकि इसी के नाम से एक एनिमेटेड वर्जिन बहुत पहली आ चुका है 2012 में PVR ने इसे ठेटे में रिलीज किया था जो हमें आशिर्च शकित कर दी थी जब ये अपने अवकाद से बहुत ज़्यादा ही कमा लिया था फिर उसी का सक्सेस देखते हुए एक और पार्ट लाया गया है राइज अव दमियान जो पोगो टीवी पे है रिलीज किया गया डायेक्टली अब इसकी कहानी में टाइम ट्रेवलिंग है जहां छोटा भिम चुटकी, राजू, जगू, कालिया, ढोलू, भोलू टाइम ट्रेवल करके हजारों साल पहले पास्ट में जाते हैं सोनापूर पे जिसमें डोलकपूर के राजा इंद बर्मा उनकी मलत करेंगे पास्ट में जाने के लिए जहां वो पास्ट ने पहुंच कि वहां के जादूगर से मिलते हैं अनुपमखैर से जो गुरू समभू है इसके ऊपर उनको दम्यान को हराने के लिए उससे क्यात करने के लिए बुग आफ मागी को हासिल करना होगा जो कि दोया बारा में आने वाले छोटा भी उनकी रीमेक ही लग रही है जहां उसमें भी सेम ही कहानी हुई थी spoiler alert इसको देखनी है उसके spoiler है भी तो होता कुछ ऐसा है कि बायमिंस्टिक राजा इंदर बर्मा से पास्ट में दम्यान छुट गया और उसके साथ साथ होलाग पुरे खाजान खताम होने की विए स्टोरी चलेगी parallelly लेकि इन सब में सबसे important है book of maggie जिसको हासिल करके दम्यान को सांथ किया जा सकता है एंद फीड अनुपोंख हैर अपने Avengers को power देंगे जो actually animated version जैसा ही है जिसका glimpse हमको live action में भी देखने को मिल जाता है अब हम इस पर बात क्यूं कर रहे हैं छोटा भीम के live action पे तो इसलिए मैं बात करना हूँ कि मैंने अपने बजपन में हद से ज्यादा छोटा भीम देखा है जब टीवी पर डोरे मॉन, बेंटें, सिंच और कितरे सु नहीं आ रहे होते हैं तब उस तरह छोटा भीम चल रहा होता है जो कि काफी better option था मोटू पतलों से जहां मैंने इसे डाकू मंगल सिंग के था लड़ते हुए और साथी में किर्माडा को धूल चटाते हुए भी देखा है लेकिन जैसे यसे हम बरे होते गए धीरे देश समझ आया है ये एक नॉंसें से ज्यादा कुछ नहीं है हाँ मैं मानता हूँ छोटा भी मुझे कुछ episodes कुछ movie काफी better थी जैसे कि किर्माडा वाला लेकिन कहीं न कहीं छोटा भी pop culture का बरा पाठ वीड़ा है जिसे हम नजर अंदाज भी बिलकुल नहीं कर सकते हैं लेकिन बात वहीं आयाती है quality पे कि आज के दौर में भी इस तकी quality लेकिन करने तो करें क्या इनकी भी मजबूरी है भारत में हर मीनेट कई सारे बच्चों का जरम होता है जो इनके लिए नए नए ओडियनसी तरह काम आते हैं तो इनको अपने content sequence के जोड़ कभी पढ़ी ही नहीं लेकिन इसे डार्यक्ट ठेटर में release करना वो मुझे समझ नहीं है क्या यह अपने content पर इतना भार सा रखते हैं यह 2024 बड़ी से बड़ी movie हैं compete कर पाएंगे लेकिन मैं एक बड़ देखना चाहूंगा कि छोटा इमटेटर में देखने कैसा लगता है अपने opinions को में पने जरूर से पताना कमिया निकाल के कुछ नहीं होगा अपने अकात हिसाब सही किया है